आज की ये वीडियो फोकस्ड है D & B report के ऊपर, जिसको हम फुल फॉर्म में dun and Bradstreet report बोलेंगे। तो dun & Bradstreet एक कंपनी है जो काफ़ी ज़्यादा पुरानी कंपनी है, अराउंड 150 इयर्स बैक एक क्रेडिट रेटिंग टाइप कंपनी है ये। तो बेसिकली दो कंपनीज का मर्जर है, एक डन नाम के सरनेम के पर्सन की और एक ब्रैडस्ट्रीट नाम के सरनेम के पर्सन की, जो अराउंड 90-80 इयर्स पहले इनका मर्जर हुआ था। तो उसके बाद ये कंपनी को फॉर्म किया गया। तो इनके पास बहुत सारा डाटाबेस रहता है अलग-अलग इनके क्लाइंटेल्स का। तो उन डाटाबेस के बेस पे ये एक स्कोर जनरेट करते हैं। तो वो जैसे हम सिबिल स्कोर या <clears throat> सी एम आर स्कोर देखते हैं, तो इनका ये द्वारा जनरेटेड स्कोर भी हमारे लिए फ़ायदेमंद रहता है। तो ये रिपोर्ट हम कब यूज़ करते हैं मेजरली, हमारे लिए सीखने का पॉइंट क्या है इसके अंदर, कि जब हम अपने केस की असेसमेंट करते हैं, जब हम अपने इंडिया में बैठ के अपने केस की असेसमेंट करते हैं, तो उन केसेस में जहाँ पे हमारा जो borrower क्लाइंट है, borrower क्लाइंट इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के साथ रिलेटेड काम कर रहा है, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के साथ रिलेटेड काम कर रहा है, तो अगर मैं स्पेशली एक्सपोर्ट बिजनेस की बात करूं तो जिन पार्टीज़ को वो एक्सपोर्ट कर रहा है, जिन पार्टीज़ को फॉरेन कंट्रीज में एक्सपोर्ट कर रहा है, हमें उन पार्टीज़ के बारे में आइडिया नहीं रहता कि वो पार्टीज़ किस तरह की स्टैंडिंग है, वो पार्टीज़ जेन्युइन है भी या नहीं, या ये भी हो सकता है कि हमारा borrower ही कहीं उन पार्टीज़ के साथ पार्टनर या एसोसिएटेड ना हो और अपने अपने ही एक तरह की ग्रुप फर्म कंपनी को एक्सपोर्ट ना कर रहा हो, या ये पार्टीज़ जो एक्सपोर्ट पार्टीज़ हैं वो कोई बोगस एंट्री बोगस एंटिटीज़ ना हो और कोई हवाले वाला काम ना हो रहा हो। तो इस तरह से कई बार ये जानना जरूरी हो जाता है कि जो एक्सपोर्ट पार्टीज़ हैं वो स्पेशली साउंड पार्टीज़ हैं या जेन्युइन पार्टीज़ हैं भी या नहीं। तो सिमिलर केस में हम इंपोर्ट ट्रांजेक्शन के लिए भी कह सकते हैं। तो इन सिनेरियो में अगर हमें पता लगाना हो कि वो एक्सपोर्ट पार्टी किस तरह की है किस तरह की नहीं, तो ये D & B report हमारे काम की काम में आती है। तो D & B report हम उस पार्टी की जनरेट करवाते हैं जिससे हमें उस पार्टी के बारे में एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन, एक brief introduction with their credit rating हमें पता चल जाता है कि किस तरह की वो फर्म है जिसको वो एक्सपोर्ट कर रहा है। तो ये D & B report जनरेट करवाना कॉस्टली रहता है, borrower से हम इसकी कॉस्ट रिकवर करते हैं। अगर ये जनरेट करवाना पड़ा तो इसको कॉशियसली ही यूज़ करना चाहिए, ऐसे हर केस में हम इसको यूज़ नहीं कर सकते। तो अराउंड पाँच से दस हज़ार रुपये पर रिपोर्ट की इसकी कॉस्ट रहती है। तो नॉर्मली इसको हम उन्हीं सिनेरियोज में यूज़ करते हैं जब हमारी इंपोर्ट में या एक्सपोर्ट में डिपेंडेंसी एक या दो कस्टमर्स के ऊपर बहुत ही ज़्यादा रहती है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि किसी एक ही पार्टी को 25% से ज़्यादा का एक्सपोर्ट हो रहा है, तो हमें लगता है कि डिपेंडेंसी पूरे बिजनेस की एक ही पार्टी के ऊपर बहुत ज़्यादा है, तो हम उसकी D & B report पुल करवाने की मांग कर सकते हैं अपने borrower के थ्रू। वो D & B report पुल करने की रिक्वेस्ट जो है वो हमारा बैंक ही पुटअप करेगा, हमारा बैंक ही पुटअप करेगा, उसकी कॉस्ट जो है वो borrower के अकाउंट से डेबिट हो जाएगी। तो यूजली ये 10 से 15 दिन के अंदर अंदर ये रिपोर्ट हमारे पास बन के आ जाती है इसकी डीएनबी की। इसकी कंडीशन भी स्टिपुलेट कर सकते हैं अगर आपका बैंक अलाउ करता है तो। तो पर कई बार क्या होता है कि अगर तो आपका जो एक्सपोर्ट पार्टी है वो अच्छी कंट्रीज में लोकेटेड है, फिर तो ये रिपोर्ट बहुत टाइमली जनरेट हो जाती है। पर कई बार बहुत पिछड़ी हुई कंट्रीज, बहुत पुअर कंट्रीज में अगर ये पार्टीज लोकेटेड है तो ये D & B report कई बार नहीं भी निकलती, या निकलती है तो अनडिटरमाइंड टाइप की निकलती है कि जिसका पूरा पता नहीं लगाया जा सकता, या फिर बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्शनली हाई टाइम लेती है कि 30 से 45 दिन में निकल के आएगी रिपोर्ट, तो उन केसेस में कई बार ये ज़्यादा यूजफुल भी नहीं रहती, राइट। तो चलिए ये एक बेसिक जानने के बाद हम एक सैंपल जो D & B report है वो अपने सामने देखते हैं। तो ये एक सैंपल D & B report है आपके सामने। तो ये D & B report बहुत ही रिसेंट आप देख सकते हैं कि ये 10/8/2023 की रिपोर्ट है। तो कॉन्फिडेंशियलिटी पर्पस के लिए इसमें जो क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन है, जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है, उसको ब्लैक मार्कर से मैंने हाइड कर दिया है। तो आप ध्यान से देखेंगे कि देखिए ये D & B report शुरू होगी और ये अराउंड 12 पेजेस की रिपोर्ट है। तो ये जो रिपोर्ट आपके सामने बन के आई है, ये रिपोर्ट में उन्होंने पूरी, मतलब इससे भी ज-, जब फुल फ्लेज किसी अच्छी कंपनी की रिपोर्ट आती है तो इससे भी ज़्यादा इंफॉर्मेशन कैप्चर होती है जितनी इस रिपोर्ट में आप देखेंगे कि उस कंपनी के बारे में कैप्चर की गई है। ये एक जो ये रिपोर्ट है ये एक सिंगापुर बेस्ड कंपनी की रिपोर्ट है, तो उसके बारे में उन्होंने 12 पेजेस में एक्सप्लेन किया है उस कंपनी के बारे में। तो आप जानेंगे कि देखिए क्या क्या चीज़ें एक्सप्लेन की हैं। तो देखिए इसमें कंपनी का नाम यहाँ पे लिखा हुआ था, ऊपर यहाँ पे नाम लिखा हुआ था, ये जो सेव्ड बाय के सामने नाम लिखा हुआ था कि जनरेटर कौन है, कि किसने रिक्वेस्ट पुटअप की थी ये रिपोर्ट जनरेट करने की, ये कोई रेफरेंस नंबर उसका लिखा हुआ है, ये डेट, रिपोर्ट डेट कौन सी डेट की है ये वो यहाँ पे मेंशन्ड है। देन उसके बाद उस कंपनी की ही एड्रेस वगैरह की डिटेल्स, फ़ोन नंबर वगैरह यहाँ पे मेंशन्ड है। और उसके बाद यहाँ पे उसका D U N S number mentioned है। ये D U N S number, uh, D N B report का एक यूनिक नंबर होता है, तो यूनिक borrower आइडेंटिफिकेशन नंबर आप इसको बोल सकते हैं कि D U N S number आपको पता होगा तो D N B site के ऊपर आप इसको सर्च भी कर सकते हैं। तो सेंसिटिव डाटा है तो इस वजह से इसको हाइड कर दिया गया। उस कंपनी का सिंगापुर के अंदर जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर था वो रजि-, वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, राइट। तो नेक्स्ट देखते हैं कि क्या इन्होंने बताया इस कंपनी के बारे में। देखिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन बड़ी क्रिटिकल आपके सामने प्रेजेंट की गई है। उन्होंने बताया कि ये कंपनी की एज कितनी है, ये 9 इयर्स पुरानी कंपनी है, 2014 के अंदर इसको स्टार्ट किया गया था। इसका फेलियर स्कोर बताया गया है 86। देखिए दो तीन चीज़ें ही सबसे ज़्यादा देखने वाली होती हैं अपना D & B report के अंदर। एक तो ये फेलियर स्कोर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है, D & B रेटिंग इंपॉर्टेंट होती है पर उतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं रहती क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन के, इंफॉर्मेशन का गैप रह जाता है। एक paydexscore होता है D & B report के अंदर, paydexscore इस रिपोर्ट के अंदर अपडेटेड नहीं है, तो वो जैसे ये फेलियर स्कोर रखा हुआ है वैसे ही यहाँ पे paydexscore भी लिखा आ जाएगा। मैं आपको एक सैंपल रिपोर्ट और भी दिखा दूंगा जो D & B की साइट पे ही अवेलेबल है। तो ये फेलियर स्कोर क्या रिप्रेजेंट करता है कि कि इन, इस कंपनी का फ्यूचर में सर्वाइव करने का कितना प्रोबेबिलिटी है, मतलब फेलियर ना, फेलियर होने का कितना परसेंट जो है वो चांसेस हो सकते हैं इसके। तो ये जितना ज़्यादा होगा मतलब उतना लोअर रिस्क है। मतलब इसको इस तरह से रीड नहीं करना कि फेलियर स्कोर 86 है तो दैट मीन्स इसके 86% चांसेस हैं कि ये फ्यूचर में फेल हो जाएगी। तो जितना ज़्यादा ये स्कोर होता है 0 टू 100 के बीच में होता है, तो जितना ज़्यादा ये स्कोर है तो उतना ही लोअर रहता है। सिमिलरली जो पेडेक्स स्कोर है ये तो कंपनी के फेलियर के बारे में प्रेडिक्ट कर रहा है। जो पेडेक्स स्कोर है वो पेडेक्स स्कोर ये डिटरमाइन करता है कि कंपनी जो अपने क्रेडिटर्स को जो पेमेंट्स है वो टाइम पे कर पा रही है नहीं कर पा रही, उसका रिस्क लेवल बताता है। तो वो भी 0 से 100 तक होता है, जितना ज्यादा वो स्कोर होता है उतना ही ज्यादा लोअर रिस्क की बात होती है वो, राइट। तो इसका पेडेक्स फेलियर स्कोर 86 है, दैट मीन्स इसकी सर्वाइवल की जो एस्टिमेशन है वो अच्छी खासी बताई गई है। डीएनबी रेटिंग का क्राइटेरिया अलग-अलग रहता है, तो ये जी जी माइनस की रेटिंग इसको दी गई है। तो जी जी की जो रेटिंग होती है ये उसके बेसिकली कैपिटल स्ट्रक्चर के ऊपर डिफाइंड की जाती है कि उसका कैपिटल बेस कितना है कंपनी का, और माइनस का स्कोर तब उसको एलोकेट किया जाता है कि अगर इंफॉर्मेशन उस कंपनी की फाइनेंशियल स्ट्रेंथ के बारे में इतनी ना मिल पाए जिसकी वजह से ये अनडिटरमाइंड केसेस में माइनस का स्कोर दिया जाता है। तो मैं उसका सबसे लास्ट में आपको इसका पैरामीटर दिखा देता हूं एक बार। ये देखिए सबसे लास्ट में हम आ जाते हैं। ये सबसे लास्ट में जब हम आएंगे तो यहाँ पे आप देखिए कि ये रेटिंग्स के इनको पैरामीटर्स असाइन किए गए हैं। तो नेटवर्थ के ऊपर इस तरह से रेटिंग्स दी जा रही हैं कि कैपिटल स्ट्रक्चर क्या है, कितने से कितने तक की कैपिटल उस कंपनी की है। तो जीजी रेटिंग के सिनेरियो में तो कैपिटल यहाँ से लेके यहाँ तक की रेंज में उनकी वेरी करती होगी। तो जितना लोअर आप जाते जा रहे हैं, आप देख, देख पा रहे हैं कि उनकी कैपिटल कम होती जा रही है, तो उनका मतलब रिस्क बढ़ता चला जा रहा है। तो अगर एन की रेटिंग मान लीजिए आ गई तो एन की रेटिंग का मतलब है कि नेगेटिव, नेगेटिव नेटवर्थ है क्लाइंट की, राइट। तो सिमिलरली एक रिस्क इंडिकेटर रेटिंग भी होती है। I don't know कि इस रिपोर्ट में उन्होंने अपडेट किया है या नहीं किया रिस्क इंडिकेटर रेटिंग को, तो ये भी हम देख लेते हैं, पर उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। सबसे ज़्यादा फेलियर स्कोर और पेडेक्स स्कोर जो है वो इंपॉर्टेंट रहता है। अगर रिस्क इंडिकेटर 1 है तो मतलब कंडीशन स्ट्रांग है और मिनिमम रिस्क है, 2 का रिस्क इंडिकेटर है तो गुड है, लो रिस्क है, 3 का रिस्क इंडिकेटर स्कोर है तो फेयर है, वो slightly greater than average risk है। तो ये डीएनबी की जो रिपोर्ट होती है ना, जैसे सिबिल सारा डाटा वो फेच करता है बैंकों के थ्रू, तो डीएनबी भी अपना जो financial indicators, financial strengths, company का बैकग्राउंड, कंपनी की क्रेडिट हिस्ट्री, वो सारी जो पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन उसकी अवेलेबल होती है, उस पब्लिक डोमेन की इंफॉर्मेशन के थ्रू उसको पुल करके सारा रिस्क जनरेट करता है। तो कई बार ऐसे होता है कि कई बार जैसे कोई बहुत पिछड़ी हुई कंट्रीज में डाटा अवेलेबल नहीं होता, तो डीएनबी ये तक काम भी करता है कि उसी कंपनी की मैनेजमेंट को मेल डाल के, अ, उनसे डाटा रिट्रीव करने की, उनसे काम करवाने की कोशिश करता है। अगर डा-, मेल डालने के बाद कोई रिस्पॉन्ड ना करे तो उसके बारे में भी इस रिपोर्ट में अपडेट करता है कि हमने इस इस पर्सन को मेल डाली थी, इस इस डेट को उन-, इनसे बात की थी और उन्होंने हमें इस बारे में कोई अपडेट नहीं दिया, तो हेंस हम अपनी रेटिंग के ऊपर कोई कमेंट नहीं कर सकते। तो ये भी एक बार मेरे पास रिपोर्ट सामने आई थी, तो उसमें ये चीज़ भी इस तरह से उन्होंने मेंशन की थी।
तो ये हो गया उसकी रिस्क रेटिंग का हो गया, तो डीएनबी रेटिंग के अंदर। तो चलिए ऊपर चलते हैं। देखिए तो यहाँ पे जीजी माइनस रेटिंग उनकी असाइन की गई है, फेलियर स्कोर असाइन किया गया है। तो ये डीएनएस नंबर मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, डीएनबी के द्वारा एलोकेटेड नंबर होता है। इसके लिए अलग से अप्लाई करना पड़ता है आपको पहले, अगर आपको लेना है तो फ्री में मिल जाता है, तो नॉर्मली 20 से 25 दिन में। तो यहाँ पे उनकी एनुअल सेल्स बताई गई है जो उनके पास लास्ट अवेलेबल होगी, और आईएनआर में कन्वर्ट करके उन्होंने रुपीज़ में कन्वर्ट करके बताई है। ये उनका पूरा ना वो बता दिया कि एज कितनी है कंपनी की, कॉन्स्टिट्यूशन बता दिया, उनका कॉन्टैक्ट नंबर बता दिया, उनका प्रिंसिपल एड्रेस वगैरह बता दिया, तो क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बता दी। तो रिस्क असेसमेंट जो यहाँ पे क्लियरली नहीं दिख रहा, तो यहाँ पे इन्होंने मॉडरेट लोअर मतलब लोअर मॉडरेट रिस्क में इसको एलोकेट किया है, मतलब ज़्यादा रिस्क नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क के पैरामीटर थे, lower risk, lower moderate risk, high risk, मतलब इस तरह से, तो मॉडरेट रिस्क में इसको एलोकेट किया है। तो उन्होंने लिखा है देखिए कि Dun and Bradstreet thinks overall assessment of the company is stable based on the predicted risk of failure, strong likelihood of continued operations, क्योंकि 86 का स्कोर था। Based on the financial strength, lower low ability to pay obligations, उन्होंने जो भी उसका फाइनेंशियल स्ट्रेंथ को एसेस किया उसके ऊपर उन्होंने अपना ओपिनियन दिया कि हमारे अकॉर्डिंग इसकी अपनी ऑब्लिगेशंस को पे करने की एबिलिटी कम है, थोड़ा सा इस पे रिस्क उन्होंने अपना ज़्यादा बता दिया। तो फेलियर स्कोर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि रिस्क लेवल ओवरऑल कंपनी का लोअर साइड पे है। डीएनबी रेटिंग जीजी माइनस है, मैंने आपको बता दिया। जीजी जो होता है वो उसका कैपिटल बेस के ऊपर बेस्ड होता है, और जो माइनस का स्कोर है वो अनडिटरमाइंड कि अगर उनको पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन ना मिले तो, राइट। उसके बाद उन्होंने देखिए डीएनबी ने उनके बेसिक जो लास्ट फाइनेंशियल्स अवेलेबल हैं उन फाइनेंशियल्स को यहाँ पे अपडेट किया है, net worth, current assets, fixed assets, liabilities. तो देखिए पूरी रिपोर्ट एक्यूरेट हो या ना हो, कई बार इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क हो जाता है। अब देखिए जैसे जीजी की इन्होंने रेटिंग असाइन की है based on capital structure, but यहाँ पे उन्होंने नेटवर्थ को यहाँ पे नेगेटिव फिगर्स में रिप्रेजेंट किया है। हालांकि मैंने जब केस असेस किया था तो नेटवर्थ इनकी नेगेटिव नहीं थी, नेटवर्थ इनकी पॉजिटिव, पॉजिटिव साइड पे थी इतनी अमाउंट से। तो नेटवर्थ हो गया, करंट एसेट्स, फिक्स्ड एसेट्स का sides, current liabilities, long term debt, total liabilities, उस तरह से उन्होंने एक बैलेंस शीट की एक पोजीशन दे दी। तो इससे आपको अगर आप किसी एक्सपोर्ट पार्टी, जो आपका borrower किसी एक्सपोर्ट पार्टी को सप्लाई कर रहा है, तो आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि वो एक्सपोर्ट पार्टी की क्या स्टैंडिंग है, उसका फेलियर स्कोर, उसका पेड स्कोर से आप उस एक्सपोर्ट पार्टी की क्रेडिट एबिलिटी को जज कर सकते हैं कि वो आपके borrower को रीपेमेंट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा टाइम पे। तो सेल बता दी, करंट रेशियो बता दी, ठीक है। तो रिस्क कैटेगरी इसकी लोअर रिस्क कैटेगरी में इसको क्लासीफाई किया उन्होंने। तो आगे फिर इन्होंने फिर, फिर से इसकी कंपनी के बारे में आगे इंफॉर्मेशन बताई है। जस्ट अ सेकेंड, एक सेकेंड दोबारा ओपन करना पड़ेगा।
जी। तो यहाँ पे नीचे आके उन्होंने दोबारा वहाँ पे चलते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने कंपनी के बारे में फर्दर इन्फॉर्मेशन को बताया गया है कि कंपनी का कहाँ कहाँ पे एड्रेस है, कि ये सिंगल लोकेशन में है या मल्टीपल लोकेशंस में है। अगेन तो अब अच्छा ये जो कंपनी का हमने करवाया था, ये कंपनी को हमारा borrower एक्सपोर्ट नहीं करता था, हमारे borrower की ये हंड्रेड परसेंट सब्सिडरी कंपनी थी। तो ये इसमें इन्होंने होल्डिंग कंपनी का नाम लिख दिया कि सब्सिडरी ऑफ विच कंपनी. तो यहाँ पे होल्डिंग कंपनी का यहाँ पे नाम लिख दिया जिसमें हमारे इंडियन borrower का नाम था, तो वो हमने यहाँ पे देख लिया। वेबसाइट यहाँ पे आ गई, तो इनकी हिस्ट्री क्लियर है, ये लिख दिया। तो आगे उनकी पर्सनल वहाँ की जो सिंगापुर बेस्ड इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर दी। तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ का नाम यहाँ पे आ गया, कब, कब से वो सीईओ है ये आ गया। इस कंपनी की गूगल लोकेशन की टैगिंग आ गई यहाँ पे। डीएनबी रेटिंग मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। तो फाइनेंशियल समरी अगेन यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर दी उन्होंने इकतीस मार्च 2022 की। तो फाइनेंशियल रेटिंग यहाँ पे आ गई। तो then उसके बाद ये देखिए माइनस का जीजी का मैंने आपको बताया था कि बेस्ड ऑन कैपिटल एलोकेट किया जाता है स्कोर, और जो माइनस का जो रिस्क इंडिकेटर होता है वो अनडिटरमाइंड लिखा है। माइनस माइनस तब दिया जाता है जब अनडिटरमाइंड हो, ठीक है, कि उनको जब मतलब कंप्लीट इंफॉर्मेशन ना मिली हो। तो then आगे चलते हैं। तो इसका स्कोर मैंने आपको बताया था कि 86 का स्कोर इसको दिया गया है और रिस्क इंडिकेटर इसको हाई का दिया गया था। हाई का क्यों दिया गया था? उन्होंने बोला था कि भाई मेरा जो अनुमान है कि इन्होंने यहाँ पे ऊपर कैपिटल को नेगेटिव दिखा रखा है, तो कुछ रिपोर्टिंग इनकी हंड्रेड परसेंट में एक्यूरेट नहीं होती, कुछ ऊपर नीचे डाटा इनका रहता है, तो उसकी वजह से इन्होंने बीच में तो जी जी माइन जी जी की रेटिंग दे दी और यहाँ पे रिस्क कैटेगराइजेशन इनकी हाई कर दी। तो डीएनबी का financial stress score, financial risk, मतलब इन्होंने पैरामीटर बता दिया कि लो रिस्क हमने किस बेसिस पे इसको क्लासीफाई किया है, कि करंट एसेट्स की एफिशिएंसी अच्छी है, वर्किंग कैपिटल की एफिशिएंसी अच्छी है, सेल्स ग्रोथ अच्छी है, तो इस वजह से 86 का इसको स्कोर दिया गया है, राइट। तो यहाँ पे इन्होंने इसके बस फाइनेंशियल्स को जो है आगे प्रेजेंट किया है कि उसकी रेशियोज वगैरह को कैलकुलेट करके। तो ये अपने लिए बहुत ज़्यादा कोई काम की चीज़ नहीं होती, क्योंकि हम अगर एक्सपोर्टर का देख रहे हैं तो हम तो बेसिकली ये दे-, देखना चाहते हैं कि वो पार्टी जेन्युइन हो, तो जेन बहुत ज़्यादा उसकी इन डेप्थ फाइनेंशियल्स के ऊपर हम गौर नहीं करते। देन उसकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन, उसकी फाइल नंबर, एंटिटी का कौन सा कंट्री में लोकेटेड है, उसकी देखिए कैपिटल यहाँ पे पेड अप कैपिटल लिख दी कि U S D one ninety five three fifteen की कैपिटल है, और कैपिटल में शेयर होल्डर कौन है, देखिए शेयर होल्डर का भी नाम लिख दिया यहाँ पे। तो कल को आप एक्सपोर्टर पार्टी को जज करें तो आप देख सकते हैं कि कहीं शेयर होल्डर आपका borrower ही तो नहीं है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो यहाँ पे उनके डायरेक्टर्स के नाम आ गए, उनकी नेशनैलिटी, उनकी यूनिक आईडी, तो ये सारा यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर दिया। तो इससे भी आपको अपने borrower का नाम भी पता चल सकता है कि borrower या उसका कोई रिलेटिव इसमें कोई डायरेक्टर वगैरह तो नहीं है। तो लोकेशंस का डिटेल आ गया यहाँ पे, ऑपरेशंस का डिटेल आ गया, तो उनकी पेरेंट कंपनी का नंबर यहाँ पे डिटेल आ गया उनकी। अच्छा, इस कंपनी की जो ये सिंगापुर एंटिटी थी, हमारी इंडियन एंटिटी इसकी हंड्रेड परसेंट होल्डिंग कंपनी थी, पर ये सिंगापुर एंटिटी की खुद की भी आगे स्टेप डाउन सब्सिडरी कंपनीज थी। तो उन्होंने स्टेप डाउन जो सब्सिडरीज, जो सिंगापुर कंपनी की सब्सिडरीज हैं, उनकी यहाँ पे डिटेल डाल दी कि उनकी लोकेशन क्या है, कितने परसेंट होल्डिंग है। तो अगर कोई एसोसिएट कंसर्न है, सब्सिडरी नहीं है पर वैसे एसोसिएट कंसर्न है, तो उसके बारे में यहाँ पे डाल दिया कि कौन सी एसोसिएट कंसर्न है। तो अगेन फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन का यह देखिए यहाँ पे स्नैपशॉट उन्होंने यहाँ पे डाल दिया। तो जो उनको पब्लिक डोमेन से इन्फॉर्मेशन मिली उसके बारे में यहाँ पे उन्होंने अपने पास रिपोर्टिंग कर दी, राइट। तो इस तरह से ये D N B report के अंदर सारी चीज़ों को क्लासीफाई किया जाता है। तो एक रिपोर्ट हम गूगल पे भी जाके देख लेते हैं। अगर हम यहाँ पे सर्च करें, ये नीचे मैंने ऑलरेडी सर्च किया ही था डीएनबी सैंपल रिपोर्ट। तो डीएनबी सैंपल रिपोर्ट अगर हम सर्च करें तो यहाँ पे डीएनबी dun & Bradstreet की साइट पे ही आपको एक सैंपल रिपोर्ट मिल जाएगी। ये देखिए, ये एक सैंपल रिपोर्ट आपको यहाँ पे सामने नज़र आ रही है। इसको थोड़ा जूम इन कर देते हैं। जो ये सैंपल रिपोर्ट आपको नज़र आ रही है, तो ये एक इन्होंने कंपनी की बनाई हुई है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो डाटा इन्होंने शेयर किया है ये पब्लिक डोमेन में ही शेयर किया हुआ डाटा, तो ये इन्होंने कॉन्करेंस के थ्रू किया होगा या ये सिर्फ एक रफ इन्होंने रिपोर्ट बना के दिखाई गई होगी यहाँ पे। तो इस कंपनी के बारे में देखिए पूरा हिस्ट्री बताया गया है कि क्या है। और ये देखिए एक तरह से उसका पेडेक्स स्कोर होता है, ये डीएनबी पेडेक्स स्कोर है। एक हमने फेलियर स्कोर देखा था, इसी तरह से ये डीएनबी पेडेक्स स्कोर जो होता है वो वन से हंड्रेड तक अपना दिखाया जाता है। जितना ज़्यादा होगा उतना ही अच्छा होगा। नॉर्मली ये सेवेंटी एट्टी की एट्टी एट्टी फाइव की रेंज में अगर आए तो बहुत बढ़िया बात है। तो इस तरह से ये स्कोर को क्लासीफाई किया जाता है। तो प्रेडिक्टिव एनालिसिस भी होता है। तो इस तरह से स्कोर के पैरामीटर्स तो इनके पास काफ़ी हैं। तो मेनली हमारे पास पकड़ने वाली बात क्या है, एक तो फेलियर स्कोर को हम देख के चलते हैं, पेडेक्स स्कोर को हम देखते चल देख के चलते हैं, जो उनकी रेटिंग को असाइन किया, किया जाता है, जो जी जी माइनस हमने देखी थी उसके ऊपर हम बहुत ज़्यादा गौर नहीं करते हैं। थोड़ा बहुत फाइनेंशियल समरी अगर हमने देखनी है तो ताकि हमें पता चल जाए कि भाई किस तरह के फाइनेंशियल्स मोटा मोटा और ऑन एंड एवरेज देखने में मिल रहे हैं उनके, वो उस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा नज़र मार लेते हैं। मेनली की पर्सोनल्स के ऊपर नज़र मार लेते हैं कि हमारे borrower के साथ कोई इंटरलिंक्ड तो नहीं है और कितनी विंटेज है कितनी नहीं। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ भी D N B report में रिपोर्टेड रहते हैं। इस रिपोर्ट जो लास्ट मैंने आपको दिखाई थी उसमें तो नहीं थे, but usually number of employees यहाँ पे रिपोर्टेड रहते हैं, जैसे कि इस रिपोर्ट में बताया गया है कि नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ कितने हैं। तो इस तरह से D N B report हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाती है कि जब हम किसी अननोन पार्टी जो इंडिया में लोकेटेड नहीं है, जिसके ऊपर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, तो हम उसके बारे में जानना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं, तो कॉशियसली यूज़ कीजिए, क्योंकि कॉस्टली रिपोर्ट होती है, महंगा पड़ता है आपको borrower को खर्चा, तो उन्हीं के केसेस में यूज़ कीजिए जहाँ पे आपको कोई डाउट हो। तो यहाँ, यहाँ, या ऐसे केसेस में जहाँ पे आपको लगे कि डिपेंडेंसी सिंगल पार्टीज के ऊपर बहुत ही ज़्यादा है। तो अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में इसके ऊपर ज़रूर बताइएगा, तो मैं कोशिश करूंगा बेस्ट ऑफ माय नॉलेज से रिवर्ट करने की। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा मैं आपको। Thank you very much.